और भले ही शोले के गब्बर में सरकास्टिक हो रहा हो ये बोलते हुए कि क्या सोचा था साहब शाबाशी देंगे, लेकिन इधर कुछ भी हंसी मजाक में नहीं है। आपने सेवा की है तो आपको शाबाशी जरूर मिलेगी और मिलती आई है। इस बार लिस्ट में किनका किनका नाम है जानने के लिए इस वीडियो को अंत तक देखिएगा। नमस्कार, स्वागत है आपका देश नीति में, मैं आपके साथ गेटी भाव्या।
देश नीति केवल सच्ची और पक्की खबरें।
19 महीने से रिक्त पड़ा लोकपाल अध्यक्ष पद की कुर्सी मोदी सरकार ने इस मंगलवार भर दी। नाम A M Khanwilkar. Supreme court के रिटायर्ड जज ए एम खानविलकर 2022 में Supreme Court के न्यायाधीश के रूप में रिटायर हुए थे। उन्होंने अपने 6 साल का कार्यकाल Supreme Court में पूरा किया था और साथ ही अपने अंतिम वर्ष के कार्यकाल में उन्होंने काफी महत्वपूर्ण निर्णय भी लिए थे। मनी लॉन्ड्रिंग निवारण अधिनियम, गैर कानूनी गतिविधियां रोकथाम अधिनियम यानी यूएपीए और विदेशी योगदान विनियमन संशोधन अधिनियम, और सबसे महत्वपूर्ण जिसने 2002 के गुजरात दंगे मामले में तत्कालीन मुख्यमंत्री narendra modi सहित 64 लोगों को विशेष जांच दल की क्लीनचिट को चुनौती देने वाली मारे गए सांसद एहसान जाफरी की पत्नी जरिया जाफरी की याचिका खारिज कर दी थी और narendra modi सहित उन 64 लोगों को ए एम खानविलकर ने क्लीनचिट दे दी थी। जबकि आपको याद हो कि narendra modi 2002 में गुजरात के मुख्यमंत्री थे, इनका नाम भी चार्जशीट में शामिल था और प्रधानमंत्री के तौर पर भी उन्होंने बयान दिया कि उन्हों, उन्हें कोई भी अपराध बोध महसूस नहीं होता उस दंगे को लेकर, जिसमें 3 दिन के उस दंगे में अनगिनत मौत हुई थी, 1000 से ऊपर लोग मरे थे। Supreme Court के उस फैसले के आधार पर गुजरात पुलिस ने अगले दिन दंगों से जुड़े सबूत गढ़ने के आरोप में कार्यकर्ता तीस्ता सीतलवाड़ और पूर्व आईपीएस अधिकारी आरबी श्रीकुमार को गिरफ्तार कर लिया था। ये तो था केंद्र सरकार का, लेकिन नाम और भी हैं। छोटे नवाब कैसे पीछे रह सकते हैं, उन्होंने भी शाबाशी दे दी है। उत्तर प्रदेश में वाराणसी डिस्ट्रिक्ट कोर्ट से रिटायर्ड जज अजय कृष्ण विश्वेश्वरा को doctor Shakuntala Mishra national rehabilitation university का लोकपाल चुना गया है। ये वही रिटायर्ड न्यायाधीश हैं जिन्होंने अपने रिटायरमेंट वाले दिन यानी आखिरी दिन ज्ञानवापी मस्जिद के तहखाने में पूजा पाठ की इजाज़त दी थी और ये उत्तर प्रदेश के पब्लिक यूनिवर्सिटी के अब लोकपाल के तौर पर नियुक्त हुए हैं, जिस यूनिवर्सिटी के चेयरमैन खुद योगी जी हैं। इससे पहले भी अक्सर रिटायर्ड जजों को मोदी सरकार अलग-अलग पदों से नवाजते रही है और मोदी सरकार पर इस बात के लिए आरोप भी लगते रहे हैं कि अगर आप यानी जज सरकार के पक्ष में फैसले सुनाते हैं तो उन्हें रिटायरमेंट के बाद बड़े पद दिए जाते हैं। Supreme Court से सीजेआई पद से रिटायर होने के बमुश्किल 4 महीने बाद narendra modi सरकार ने पूर्व मुख्य न्यायाधीश रंजन गोगोई को राज्यसभा के लिए नामा, नामित किया था।
मैं आपको बता दूं कि पूर्व न्यायाधीश रंजन गोगोई काफी विवादित रहे थे अपने भाषण के चलते, जिसमें उन्होंने संविधान को लेकर एक विवादास्पद स्टेटमेंट दिया था। रंजन गोगोई सीजेआई रहते अयोध्या रफले जैसी और भी मामलों में सरकार के पक्ष में फैसला सुनाया था। वहीं जुलाई 2021 में रिटायर हुए जस्टिस अशोक भूषण को वर्ष के अंत में राष्ट्रीय कंपनी कानून अपीलीय न्यायाधिकरण का प्रमुख बनाया गया था, जब उस वर्ष की शुरुआत में राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा समारोह में उन्होंने भाग भी लिया था। और साल 2021 में मोदी सरकार ने राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष के रूप में Supreme Court के विवादास्पद पूर्व न्यायाधीश अरुण कुमार मिश्रा का नाम प्रस्तावित किया था। ये वही पूर्व न्यायाधीश अरुण कुमार मिश्रा हैं जो अपने ही जमीन अधिग्रहण के फैसले पर चुनौती देने वाले पीठ में जबरदस्ती शामिल थे। और 2023 में राष्ट्रपति draupadimurmu ने रिटायर होने के चार महीने बाद Supreme Court के पूर्व न्यायाधीश जस्टिस एस अब्दुल नजीर को आंध्र प्रदेश का राज्यपाल नियुक्त किया था। मैं आपको बता दूं कि जस्टिस खालविलकर ने narendra modi सरकार के फैसलों पर व्यापक प्रभाव डालने वाले प्रमुख फैसले लिए थे। हालांकि लोकपाल के अध्यक्ष पर एएम खालविलकर के साथ सरकार ने तीन न्यायिक सदस्यों सहित छह सदस्यों की नियुक्ति भी की। हिमाचल प्रदेश उच्च न्यायालय के पूर्व मुख्य न्यायाधीश लिंगप्पा नारायण स्वामी, इलाहाबाद उच्च न्यायालय के पूर्व मुख्य न्यायाधीश संजय यादव और कर्नाटक उच्च न्यायालय के न्यायालय के पूर्व मुख्य न्यायाधीश और विधि आयोग के अध्यक्ष ऋतुराज अवस्थी न्यायिक सदस्य हैं। गैर न्यायिक सदस्यों में पूर्व मुख्य चुनाव आयुक्त सुशील चंद्रा, गुजरात के पूर्व मुख्य सचिव पंकज कुमार और पूर्व ग्रामीण विकास सचिव अजय तिर्की शामिल हैं। राष्ट्रपति draupadimurmu ने भी इन्हें लोकपाल के तौर पर विराजा देख अपनी खुशी व्यक्त की। आप अपनी राय हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और देखते रहें DeshNeeti। धन्यवाद।